हाय एवरीवन, अब हम लोग बात करने वाले हैं Scrum के बारे में। और Scrum एक framework होता है agile methodology का। सो, अगर आपको agile methodology के बारे में बिल्कुल भी आइडिया नहीं है, आपको बेसिक भी नहीं आता, तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा जो लास्ट वाला पार्ट है इस सीरीज का वो देखना, उसके बाद में आप Scrum वाली वीडियो के ऊपर आना, आपको बहुत आराम से और बहुत अच्छे से Scrum के बारे में समझ आएगा। ऑल राइट, अब आते हैं मेन पॉइंट के ऊपर कि Scrum होता है क्या। देखो, Scrum हमारी टीम को स्ट्रक्चर्ड रखता है, हमारे project को प्रॉपरली मैनेज भी करता है। वो कैसे? Scrum ही हमें ये बताता है कि कितने दिन का हमें टारगेट सेट करना चाहिए हमारे फीचर्स के लिए, कि ये इतने फीचर्स हैं इसके लिए हमें कितने दिन का हमें टारगेट सेट करना चाहिए, कौन से कौन से हमारे project के अंदर रोल्स होने चाहिए, कब हमें project का डेमो देना चाहिए, किस किस तरीके से हम लोग कम्युनिकेट करते हैं हमारे टीम से या फिर हमारे जो प्रोडक्ट ओनर क्लाइंट हैं उनसे। ये सारी की सारी चीज़ें एक सेट ऑफ रूल बनाती हैं जो कि Scrum के अंडर आता है। तो बेसिकली Scrum हमारी टीम को और हमारे project को अच्छे से मैनेज करता है through some rules, protocols and all. Okay, अब एक चीज और आती है कि बेसिक रूल्स क्या होते हैं Scrum के। हम लोग कैसे मान के चलें कि जब हम लोग एक Scrum कर रहे हैं तो ये ये चीजें उसके अंदर एटलीस्ट होनी चाहिए। वैसे तो काफी सारे रूल्स होते हैं इसके, दस बारह रूल्स होते हैं, बट मैं जो सबसे इंपॉर्टेंट वाले हैं अभी आपको बता दे रहा हूँ, अदरवाइज आप गूगल भी कर सकते हो, राइट? Because इतने सारे एक्सप्लेन करने बैठ गया ना तो लंबी चीजें चली जाएगी। मेजर मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ। पहली चीज, जो भी हम लोग Sprint, Sprint का मतलब ये होता है कि जो भी हम लोग एक शॉर्ट टर्म टारगेट रखते हैं कि इतने दिन के अंदर ये वाले फीचर्स हम लोग कवर कर लेंगे। सो जो भी हम लोग टारगेट रखेंगे वो चार वीक से ज्यादा का नहीं होना चाहिए, उससे कम का होना चाहिए। दो वीक का हो सकता है, तीन वीक्स का हो सकता है, मैक्सिममली चार वीक का हो सकता है, उससे ज्यादा का हमें कोई भी टारगेट नहीं रखना। तो ऐसा नहीं है कि इतने फोर वीक्स के अंदर हमें हमारा project ही कंप्लीट करके देना है, ऐसा नहीं है। पॉइंट ये है कि जो भी हम लोग बनाएंगे ना उसका चार दिन के बाद में प्रॉपर डेमो करेंगे और वो प्रॉपरली काम करता होना चाहिए, ताकि थोड़ा थोड़ा मॉड्यूल के अंदर हम लोग हमारा project बना पाए, ठीक है। सो जो भी हमारी Sprint रहेगी वो चार वीक से कम की रहेगी या फिर चार वीक की मैक्सिमम हो सकती है। सेकंड चीज, Sprint के बीच में जो भी हम लोग टारगेट्स वगैरह सेट करते हैं ना, उनके बीच में कोई भी ब्रेक नहीं होना चाहिए। ऐसा नहीं कि आज हम लोगों ने एक Sprint खत्म कर ली दो वीक की या फिर चार वीक की, और फिर हम लोगों ने गैप ले लिया कि तीन चार दिन का गैप लेते हैं, उसके बाद हम लोग फिर से काम स्टार्ट करेंगे, ऐसा नहीं। एक, जिस दिन एक Sprint खत्म होती है, हमारा एक टारगेट खत्म होता है, उसके नेक्स्ट डे से ही हमारी नेक्स्ट Sprint, नेक्स्ट टारगेट हमारा स्टार्ट हो जाता है, राइट। जितने भी हमारे Sprint होती हैं, जो हम लोग एक एक शॉर्ट टर्म गोल बनाते हैं ना, Sprint का मतलब शॉर्ट टर्म गोल बनाते हैं हम लोग, उसका पॉइंट ये होता है कि जो भी हम लोग डिलीवर करेंगे उस Sprint के लास्ट में, दो वीक के बाद, तीन वीक के बाद, चार वीक के बाद, तो उसके अंदर जो भी हमारा बना होगा project software वो काम करता हुआ होना चाहिए। ऐसा नहीं कि उसके अंदर कहीं एरर पड़े हुए हैं, कुछ दिख रहा नहीं है कि एक्चुअली काम क्या हुआ और हम लोग बोल देंगे हमने कर दिया, ऐसा नहीं। जितना भी हमारा चार वीक के अंदर काम हुआ है उसका हम लोग प्रॉपर एक डेमो कर पाए, क्लाइंट को दिखा पाए, प्रोडक्ट ओनर को दिखा पाए कि हम लोगों ने ये चीज बनाई है, तो ये इसका इंटेंशन होता है।
जितनी भी हमारी Sprint बनेगी, जितने हमारे शॉर्ट टर्म गोल्स रहेंगे, उसके अंदर हमें stakeholder को रिव्यू करवाना है। आप इसको stakeholder ये कह सकते हो, काइंड ऑफ क्लाइंट कह सकते हो, राइट, जिसको भी हम लोग, जिसके लिए भी हम लोग ये वाला project बना रहे हैं, बेसिकली ये कह सकते हो सिंपल भाषा के अंदर। अच्छा, उससे उससे हम लोग क्या करेंगे, फीडबैक लेंगे। हमारा जो प्रोडक्ट बना रहे हैं हम लोग, जो भी हम लोगों ने फीचर डेवलप करें Sprint के अंदर, उसका हम लोग डेमो देंगे। हमारी जब भी हम लोग Sprint करते हैं ना, तो स्टार्टिंग के अंदर पूरी टीम बैठेगी और डिसाइड करेगी कि अच्छा ये वाले फीचर्स हम लोग बनाएंगे और ये अचीव कर भी सकते हैं कि बस हम लोगों ने हवा के अंदर चीजें बना ली हैं, राइट। ये सारी की सारी चीजें हम लोग वहां पे प्रॉपरली प्लान करते हैं। ऑल राइट, अब आते हैं कुछ रोल्स की कि Scrum के अंदर रोल्स क्या होते हैं। तीन तरीके के रोल्स होते हैं। पहला प्रोडक्ट ओनर, जिसके लिए हम लोग प्रोडक्ट बना रहे हैं। एक होता है Scrum मास्टर, जो कि Scrum को लीड करता है, हमारे project को लीड नहीं करता, वो Scrum को लीड करता है कि क्या हम लोग जो भी चीजें कर रहे हैं वो Scrum के अकॉर्डिंग है, अगर है तो अच्छी बात है, नहीं है तो उनको Scrum के ऑर्डर के अकॉर्डिंग बनाना और पूरे जो हमारा पूरा project होता है उसको Scrum के अकॉर्डिंग फॉलो अप करना कि जो भी चीजें हैं वो Scrum के अकॉर्डिंग ही जानी चाहिए। ऐसा नहीं कि हम लोग हवा में अपने अपने तरीके से चल रहे हैं, राइट। Because Scrum से हमारी टीम और project तरीके से मैनेज होता है और टीम भी स्ट्रक्चर्ड रहती है। और एक होती है डेवलपमेंट Team Member. अब आप यहाँ पे क्वेश्चन पूछोगे, यहाँ पे प्रोजेक्ट मैनेजर का है और टेस्टिंग टीम का है, लीड का है, ये सारे के सारे डेवलपमेंट टीम के अंदर आते हैं। ऑल राइट, डेवलपर नहीं है यहाँ पे, डेवलपर टीम नहीं लिखा हुआ, ये मैं समझ लेना, यहाँ से डेवलपमेंट टीम के अंदर, तो जितने बाकी रोल्स हो गए वो सारे के सारे डेवलपमेंट टीम के अंदर आते हैं। अच्छा, एक चीज और मैं आपको बताता हूँ, Scrum के अंदर कुछ कंपनीज आजकल ऐसा भी करने लगी है ना, वो प्रोजेक्ट मैनेजर रखती ही नहीं है। उनके इनका उनका कहने का पॉइंट ये होता है कि यार देखो, क्लाइंट हमारे सामने है, वो रिक्वायरमेंट बता देगा, Scrum मास्टर है वो प्रॉपरली टीम को मैनेज कर लेगा, टीम अपने आप मैनेज हो जाएगी उससे, और जो डेवलपर्स हैं वो अपना काम करते रहेंगे और क्यूए वो टेस्टिंग करते रहेंगे, तो प्रोजेक्ट मैनेजर की जरूरत ही नहीं है। ऐसा भी आजकल होने लग गया है, राइट। अब बात आती है, बहुत से लोग डिस्कस करते हैं कि Scrum वर्सेस कानबान। देखो, पहली चीज तो ये क्वेश्चन ही गलत है कि Scrum बेटर है या कानबान बेटर है, कौन सा यूज करना चाहिए। दोनों का जो तो आप कह सकते हो ओरिजिन है ना, जहां पे इनको यूज करना चाहिए, वो कंप्लीटली डिफरेंट है। और ये बात आप चाहो तो जीरा की ऑफिशियल, एटलेशियन की जो ऑफिशियल वेबसाइट है ना, वहां पे भी चेक कर लेना, वहां पे भी ऑलरेडी मेंशन्ड है ये चीज, ठीक है। जो हम लोग Scrum यूज करते हैं वो Software डेवलपमेंट के लिए करते हैं, कानबान बेसिकली लीन मैन्युफैक्चरिंग के लिए यूज करते हैं, ठीक है। जब भी हम लोग Scrum यूज करते हैं तो उसके अंदर हम लोग सेल्फ ऑर्गेनाइज रहते हैं, हमारी प्रायोरिटी डिसाइड करते हैं कौन सा हमें काम पहले करना है, कौन सा बात करना है, उसके अंदर हमारा खुद का ही एक्सपीरियंस काम आता है, ठीक है। और हमेशा हम लोग ये कोशिश करते हैं कि जो हमारा टारगेट है वो प्रॉपरली फिलअप रहे, जो हमारे Scrum की डेमो वगैरह हैं या फिर हमारे फीडबैक वगैरह हैं वो प्रॉपरली होते रहें, राइट। बट कानबान में ऐसा कुछ भी नहीं होता, हम लोग वहाँ पे विजुअल्स के थ्रू हमारी प्रोग्रेस दिखाते हैं और उसके थ्रू ही हमारा इंप्रूवमेंट करते हैं कि हम लोग कैसे इंप्रूवमेंट क्या कर सकते हैं, कैसे कर सकते हैं।
Scrum के अंदर हमेशा जो भी हमारा टारगेट होगा ना वो थोड़ा फिक्स रहेगा, उसकी लेंथ हमेशा फिक्स रहेगी कि हम लोग इसको टू वीक में करेंगे, थ्री वीक में करेंगे, फोर वीक वीक के अंदर करेंगे। बट कानबान में ऐसा नहीं होता, वहां पे जस्ट काम होता है ना वो कंटिन्यूसली फॉलो होता रहता है, वहां पे ऐसी Sprint वगैरह नहीं बनती, राइट। और Scrum के अंदर अगेन हम लोग Sprint की प्लानिंग करते हैं, उसकी डेली Scrum की मीटिंग करते हैं, Scrum कंप्लीट होने के बाद में रिव्यू होता है, रेट्रोस्पेक्टिव होता है कि हम लोग क्या बेटर कर पाते हैं, क्या बेटर नहीं कर पाते। बट अगेन कानबान के अंदर ऐसा कुछ भी नहीं होता। यहाँ पे हम लोग अगेन विजुअलाइज ही करते हैं जो हमारा वर्क फ्लो होता है कि ये किस तरीके से काम कर रहा है, और मैनेजमेंट से हम लोग या फिर जो प्रोडक्ट ओनर होता है उससे हम लोग फीडबैक लेते रहते हैं और वो लूप में चलता रहता है। ऐसा नहीं है कि Sprint है पंद्रह दिन की, बीस दिन की, इतनी, ऐसा कुछ नहीं होता। यहाँ पे कोई रेट्रोस्पेक्टिव नहीं है, बस हमें फीडबैक मिलता रहेगा, अगेन हम लोग उसके हिसाब से काम करते रहेंगे। जो Scrum होती है उसके अंदर एटलीस्ट तीन रोल होने चाहिए, product product owner, Scrum master और डेवलपमेंट टीम। यहाँ पे ऐसे कुछ रोल्स वगैरह की जरूरत नहीं है, बिकॉज इतना कुछ हम लोग Sprint वगैरह बनानी नहीं होती, daily scrum review, daily scrum scrum meeting नहीं होती, रिव्यूज वगैरह नहीं होते, तो हमें इतनी सारी चीज़ों को फॉलो करने की यहाँ पे जरूरत नहीं पड़ती, right. So that's all for this part. और मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि प्लीज़ अगर आपको ये वीडियो से कुछ समझ में आया, कुछ सीखने को मिला है, तो वीडियो को लाइक करो, चैनल को Subscribe करो, Comment सेक्शन में अपना फीडबैक दो, और ये मेरा Paytm donation नंबर भी है। Thank you guys, thank you so much.